2022 में देश के लोगों का सामर्थ, उनका सहयोग, उनकी सफलता का विस्तार इतना ज्यादा रहा कि मन की बात में सभी को समेटना मुश्किल होगा। 2022 वाकई कई माईनों में बहुत ही प्रेरक रहा, अध्भूत रहा। इस साल भारत ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये और इसी वर्ष अम्रित काल का प्रारंब हुआ। इस साल देश ने नई रप्तार पकड़ी, सभी देश वास्चों ने एक से बढ़कर एक काम किया। 2022 की विभिंद सपलताओं ने आज पूरे विश्व में भारत के लिए एक विशे स्थान बनाया है। 2022 याने भारत द्वारा दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता का मुकाम हांसिल करना ह। 2022 याने भारत द्वारा 220 करोड वैक्सिन का अब विश्वसली आंकड़ा पार करने का रेकौर्ड 2022 याने भारत द्वारा निर्यात का 400 बिलियन डॉलर का जादू यांकड़ा भार कर जाना। 2022 यानी देश के जन जन द्वारा आत्मन निर्भर भारत के संकल्प को अपनाना जी कर दिखाना। 2022 यानी भारत के पहले स्वदेशी एरक्राप केरियर आइनेस विक्रांत का स्वागत। 2022 यानी स्पेस, ड्रोन और डिफेंस सेक्टर में भारत का पर्चम। 2022 यानी हर शेत्र में भारत का दमखम। खेल के मैदान में भी जाहे कॉमन वेल्ट गेम्स हो या हमारी माइला होके टीम की जीत हमारी युवाओं ने जबर जस्त सामर्त दिखाया। साथियों इन सब के साथ ही साल 2022 एक और कारण से हमेशा यात किया जाएगा। ये हैं एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना का विस्तार। देश के लोगों ने एकता और एक जुड़ता को सेलिबरेट करने के लिए भी कई अध्भुत आयोजन की गुजरात के माधोपुर मेला हो जहां रुक्मनी विभा और भगवान क्रश्ण के पुर्वत्तर से समंदों को सेलिबरेट किया जाता है या फिर काशी तमिल संगमम हो इन परवों में भी एकता के कई रंग दिखे दोहजार बाइस में देशवासियों ने एक और अमर इतिहास लिखा है अगस के महने में चला हर घर तिरंगा भ्यान भला कौन भूल सटना है वो पल थे हर देशवासी के रौंटे खड़े हो जाते थे आज आदे के 75 वर्स के इस अभ्यान में पुरा देश तिरंगा मै हो गया छे करोड से जादा लोगों ने तो तिरंगे के साथ सेलफी भी भेजी आज आदे का ये अमरित महोसव अभी अगले साल भी ऐसे ही चलेगा अमरित काल के निवत को और मजबुत करेगा